और चलिए अब आपको तस्वीरें दिखाते हैं कि किस तरीके से वहां पर स्ट्राइक किया जा रहा है। पेजर धमाके की तस्वीर हम आपको दिखाने जा रहे हैं। इसके अलावा वॉकी टॉकी में धमाका हुआ और साथ ही आपको बता दें अब एयर स्ट्राइक भी की जा रही है। तीन तस्वीरें आपके सामने, हमास के बाद हिजबुल्लाह का नाश, ये नेतन्याहू ने कसम खा ली। और इसी कड़ी में लेबनान में पेजर ब्लास्ट, एक के बाद एक सीरियल धमाके हुए हैं। इसके अलावा वॉकी टॉकी में भी धमाका हुआ है। आपको बता दें आसमान में अब बमबारी का सिलसिला शुरू कर दिया गया, क्योंकि लगातार इजराइल अब एयर स्ट्राइक कर रहा है। खासकर जो दक्षिणी लेबनान के हिस्से हैं उन पर एक के बाद एयर स्ट्राइक की जा रही है, मिसाइलें दागी जा रही हैं। और यह बताया जा रहा है कि वहां पर जो हिजबुल्लाह के लॉन्च पैड्स हैं उनको तहस नहस किया जा रहा है, उनको तबाह किया जा रहा है। इसके अलावा जानकारी यह भी मिल रही है कि वहां पर जो तेल डिपो है उनको भी तबाह किया जा रहा है। तो कुल मिलाकर के एक बड़ा नुकसान आसमान से बमबारी के बीच दक्षिणी लेबनान में, जहां एक तरफ पेजर ब्लास्ट, सीरियल ब्लास्ट और उसके बाद वॉकी टॉकी में धमाका, इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स के जरिए लगातार टारगेट की कोशिश हो रही है।
और देखिए अब आपको बताते हैं कि लेबनान में तबाही की मिसाइल कैसे गिरी। हिजबुल्लाह चीफ के भाषण के दौरान दौरान ये हमला किया गया। जब हिजबुल्लाह चीफ नसरुल्लाह भाषण दे रहा था उस दौरान ये हमला किया गया है। इजरायली फाइटर जेट्स की तरफ एयर स्ट्राइक यहां पर की गई। आपको बता दें जो बुनियादी ढांचा है हिजबुल्लाह का उसको कमजोर करने की कोशिश लगातार की जा रही है। इजरायली फाइटर जेट्स का इस्तेमाल किया गया। दक्षिण लेबनान में इजराइल का हवाई हमला किया गया है। हिजबुल्लाह के ठिकानों पर मिसाइल अटैक किया गया है। तो ये आपको बता रहे थे कि किस तरीके से कई missile launch pad, weapon depot जो है इसमें तबाह हो गए हैं। खियाम में वेपन स्टोरेज फैसिलिटी पर भी हमला किया गया है। किस तरीके से ये स्ट्राइक की जा रही है। लड़ाकू विमानों ने कई बस्तियों को भी निशाना बनाया। ये जो लड़ाकू विमान यहां पर छोड़े गए उन्होंने कई बस्तियों को निशाना बनाया और साथ ही साथ हिजबुल्लाह के खिलाफ ये ऑपरेशन और भी तेज करने की तैयारी इजराइल की तरफ से है। और जो सेंटर है वो बेरूत शहर है। आपको बता दें जो बुनियादी ढांचा है हिजबुल्लाह का उसको कमजोर करने की कोशिश इजराइल की तरफ से लगातार की जा रही है।
और बता दें आपको कि इजराइल की ओर से लगातार जारी स्ट्राइक के बाद हिजबुल्लाह के आतंकियों में हड़कंप मच गया है। खुद को बचाने की कोशिश करते ये दिख रहे हैं आतंकी, लेकिन इजराइल की स्ट्राइक रुकने का नाम नहीं ले रही है। जानबूझकर उन जगहों को टारगेट किया जा रहा है जहां पर हिजबुल्लाह के आतंकी छिपे हुए हैं। हम तस्वीर आपको दिखाएंगे कि कैसे तमाम लड़ाकू विमान इजराइल के जो लगातार बैक टू बैक हमले कर रहे हैं हिजबुल्लाह के ठिकानों पर, उन जगहों पर जहां पर हिजबुल्लाह के लड़ाके, हिजबुल्लाह के आतंकी छिपे हुए हैं, उन जगहों पर हमले किए जा रहे हैं।
हिंदुओं की आस्था के जो एक किलोवाट के छोटे छोटे कनेक्शन लेते हैं, गांव में रहने वाले परिवार, किसान परिवार जो एक किलोवाट के कनेक्शन के लिए पहले मात्र बारह सौ रुपए देते थे, उसको बढ़ाकर तीन हजार रुपए कर दिया है। यानी ढाई सौ परसेंट की वृद्धि एक छोटा सा एक किलोवाट का बिजली का कनेक्शन पाने के लिए। अगर किसी का पांच किलोवाट का बिजली का कनेक्शन है, जो दिल्ली में रहने वाले लोगों के लिए, शहर में रहने वाले लोगों के लिए, आम मिडिल क्लास लोगों के लिए एक सामान्य बात है, पांच किलोवाट बिजली के कनेक्शन के दाम को भारतीय जनता पार्टी की उत्तर प्रदेश सरकार ने एक सौ अठारह परसेंट बढ़ा दिया है। सात हजार नौ सौ सड़सठ रुपए से सत्रह हजार तीन सौ पैंसठ रुपए कर दिया है, यानी एक सौ अठारह परसेंट की वृद्धि। एक किलोवाट के कनेक्शन के लिए ढाई सौ परसेंट की वृद्धि, पांच किलोवाट के कनेक्शन के लिए एक सौ अठारह परसेंट की वृद्धि। और ये वही भारतीय जनता पार्टी की उत्तर प्रदेश की सरकार है जिसने इस साल गर्मी के मौसम में आठ आठ घंटे के पावर कट लगाए। और ये
में अफरा तफरी मच गई।
तो आपको बता दें, आतिशी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर बीजेपी पर हमला बोल रही हैं। आतिशी की तरफ से बीजेपी पर हमला बोला गया है। और चलिए एक बार फिर से लौटते हैं इजराइल का जो लगातार हिजबुल्लाह पर अटैक जारी है, उस खबर पर आपको बता दें, तस्वीरें हम लगातार आपको दिखा रहे हैं, लेकिन तीन दिन तीन अटैक और इस बीच हिजबुल्लाह में अफरा तफरी मच गई है क्योंकि नेतन्याहू ने कसम खा ली है कि अब हिजबुल्लाह का खात्मा तय है।
लेबनान पर हमला, एक और युद्ध छिड़ा। नसरल्लाह ने दी धमकी, नेतन्याहू ने एयर स्ट्राइक की। तबाही के तीन दिन लेबनान रहा दिन गिन। पिछले तीन दिनों में लेबनान में जो हुआ उससे इजराइल के अकल्पनीय हमले का कैनस न सिर्फ बदल गया बल्कि बहुत बड़ा हो गया। सत्रह सितंबर को लेबनान में हिजबुल्लाह के करीब तीन हजार पेजर फट गए। अठारह सितंबर को इससे एक स्टेप ऊपर आगे बढ़ते हुए हिजबुल्लाह के इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस को टारगेट कर धमाके किए गए। धमाकों की गूंज न सिर्फ लेबनान बल्कि सीरिया में भी सुनाई दी, जिसके छींट ईरान पर भी पड़े। ईरानी नागरिक और अधिकारी घायल हुए।
हिजबुल्लाह अभी इन धमाकों से उबरा भी नहीं था कि इजरायली सेना ने लेबनान के दक्षिणी शहरों में लड़ाकू विमानों से भीषण बमबारी कर दी। यह हमला हिजबुल्लाह के अड्डों पर हुआ। पहले पेजर अटैक, फिर गैजेट्स हैक कर अटैक, उसके बाद एयर स्ट्राइक से हिजबुल्लाह चीफ बौखला गया। वो सामने आया, अपने बयानों से तबाही को दावत दे दी।
آخرون يقولون لا شك أن حزب الله يحقق إنجازات استراتيجية في الشمال. هم عم يحكوا عن إنجازات استراتيجية، هم عم يحكوا عن هزيمة تاريخية، هم عم بيقولوا أنهم خسروا الشمال، هم عم يحكوا عن حزام أمني داخل الكيان، داخل فلسطين المحتلة في الحدود الشمالية لأول مرة منذ خمسة وسبعين عاما.
इधर नसरुल्लाह का भाषण खत्म हुआ और उधर इजराइल ने हवाई हमला शुरू कर दिया। I D F ने साफ कहा कि वो आतंकवाद को खत्म कर रहे हैं। करीब सौ रॉकेट लॉन्चर हमले किए गए। एक तरफ इजरायली हमले में हिजबुल्लाह बौखलाया है तो दूसरी तरफ ईरान भी अपने नागरिकों के घायल होने के बाद इजराइल पर आंखें तरेर रहा है। माना जा रहा है कि ईरान और हिजबुल्लाह इजराइल को सबक सिखाने के लिए नई रणनीति बना रहे हैं। लेकिन माना जा रहा है कि इजराइल ने सभी दुश्मनों को धूल चटाने के लिए पहले ही प्लान तैयार कर लिया है। Bureau report, Republic Bharat.
तो देखिए प्लान तैयार कर लिया है और इसलिए ताबड़तोड़ अटैक किया जा रहा है। अब कहां कहां हमले हुए हैं ये आपको बता रहे हैं ग्राफिक्स के जरिए। देखिए चीहनी, वह चीहने वो जगह है जहां पर ब्लास्ट किया गया। तैयबे ये भी वो जगह है, उसके ऊपर आप देखेंगे तैयबे जहां पर ब्लास्ट किया गया। पेजर, वॉकी टॉकी का इस्तेमाल किया गया, मोबाइल का इस्तेमाल किया गया। तो ये वो जगह है जिनको निशाना बनाया जा रहा है। मीस अल जबल, यहां पर भी आ, आ, हमला किया गया। किस तरीके से एतरॉन, यहां पर भी हमला किया। ये तमाम वो जगह आपको दिखा रहे हैं जहां पर जिसके ऊपर निशाना साधा गया। कफर केला, यहां पर भी हमला किया गया और ताबड़तोड़ अटैक हो रहा है। दक्षिणी लेबनान में ये एयर स्ट्राइक हो रही है। दक्षिणी लेबनान का ये एरिया है जो हम आपको दिखा रहे हैं और इसमें तमाम वो शहर है जो सा, सामने आए हैं जिसमें हमले किए गए हैं और कई लोगों की मौत की भी जानकारी है। यानी कि जो हिजबुल्लाह का जो ढांचा है, बुनियादी ढांचा, उसको कमजोर करने की कोशिश लगातार इजराइल की तरफ से की जा रही है। ताबड़तोड़ एक्शन लिया जा रहा है। तीन ट्रिपल अटैक जो है हिजबुल्लाह पर किया जा रहा है। यानी कि हमास के बाद अब हिजबुल्लाह को नेस्तनाबूद करने की कसम इजराइल की तरफ से खा ली गई है और इसीलिए देखिए उसी कड़ी में लगातार लगातार ये अटैक किए जा रहे हैं।